प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज आंध्र प्रदेश के दौरे पर हैं, जहां उन्होंने वेंकटेश्वर विश्वविद्यालय में 5 दिवसीय वार्षिक भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया। इस दौरान पीएम मोदी श्री वेंकटेश्वर मंदिर पहुंचे और वहां पूजा अर्चना की। वेंकटेश्वर विश्वविद्यालय पहुंचे पीएम ने कहा कि देश उन वैज्ञानिकों का हमेशा आभारी रहेगा जिन्होंने हमेशा देश को आगे बढ़ाने का काम किया है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि भारत विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में 2030 में टॉप 3 देशों में शामिल होगा। वहीं पीएम ने विज्ञान को लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने वाला बताया। उन्होंने कहा कि हमारे अवसंरचना और समाज कल्याण से जुड़े मंत्रालयों को विज्ञान का अवश्य उपयोग करना चाहिए। इस मौके पर पीएम ने वैज्ञानिकों के योगदान को भी सराहते हुए कहा कि हमारे वैज्ञानिकों ने देश की नीतिगत दृष्टिकोण में दृढ़ता से योगदान दिया है। हमारे सर्वश्रेष्ठ वैज्ञानिक संस्थानों को वैश्विक स्तर के अनुरूप आधारभूत अनुसंधान को मजबूत करना चाहिए। वेंकटेश्वर विश्वविद्यालय में आयोजित इस कार्यक्रम में देश भर के 14,000 वैज्ञानिक और विद्वानों के अलावा अमेरिका, जापान, इजराइल, फ्रांस और बांग्लादेश जैसे कई देशों के 6 नोबेल पुरस्कार विजेताओं ने भी हिस्सा लिया था। तो पीएम ने वैज्ञानिकों का आभार जताते हुए ये तमाम बातें कही हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि भारत विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में 2030 तक टॉप 3 देशों में शामिल हो जाएगा। देखते रहिए DB Live.